आज बनाएंगे bhutte ka kees। ये इन्दौर की सिग्नेचर रेसिपी है, स्वाद में लाजवाब और बनाना बहुत आसान। आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप भी इसके दीवाने हो जाएंगे। नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं। ये चार दूधिया भुट्टे बाजार से लाएं तो थोड़ा देख लें कि हल्के कलर के हों, इनके दाने ऐसे नरम हों कि आप दबाएं तो ये दब जाएं। इन्हें अब हम ग्रेट कर लेते हैं। मीडियम ग्रेटर से ग्रेट कीजिए, दाने दाने ग्रेट हो जाए और फाइबर है वो ऊपर रह जाए। तो फटाफट सारे भुट्टे इसी तरह से ग्रेट कर लीजिए। इस तरह का ये खाली भुट्टा रह जाएगा, इसे हटा दीजिए। ग्रेटर के ऊपर ये थोड़ा मोटा मोटा सा है, इसे भी हटा दीजिए क्योंकि इसमें रेशे हैं। ये पल्प ग्रेट करके तैयार कर लिया। अब गैस के पास आइए। ये दो टेबलस्पून बेसन इसे पैन में डाल दीजिए और ड्राई रोस्ट कर लीजिए। फ्लेम लो मीडियम रख लीजिए। इसे तेज़ फ्लेम पर रोस्ट नहीं कीजिए और लगातार चलाते हुए भूनिए जब तक कि इसका थोड़ा कलर चेंज नहीं हो जाता। बेसन का कलर चेंज हो गया और बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है। ये भुन गया। अब इसी कढ़ाई को पोंछ कर ले लिया और इसमें डाल दिया दो टेबलस्पून घी। घी मेल्ट होने के बाद इसमें डाल दीजिए चौथाई छोटी चम्मच सरसों के दाने और इन्हें चटकने दीजिए। सरसों चटकने के बाद चौथाई छोटी चम्मच जीरा और ये दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट किया हुआ, आधा पिंच हींग, हल्का सा भुना और अब ग्रेट किया हुआ भुट्टे का पल्प और ये एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और ये एक चौथाई छोटी चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सारे मसालों के साथ में इस पल्प को अच्छी तरह से भूनते हैं। फ्लेम लो मीडियम रखेंगे और लगातार चलाएंगे। इसे हमने पाँच मिनट भून लिया है। अच्छी सी खुशबू निकल रही है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। ये भुन चुका है। अब इसमें डाल देते हैं ये भुना हुआ बेसन और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। फ्लेम धीमी रखिए। भुट्टे के कीस में ट्रेडिशनली बेसन को भूनकर ज़रूर डाला जाता है, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है।
बेसन अच्छी तरह से मिल गया। अब इसमें डालेंगे दूध। ये एक कप दूध लिया है, आधा डालिए और मिला दीजिए। इसमें दूध भी ज़रूर डाला जाता है। अगर आपको दूध नहीं पसंद हो तो इसकी जगह आप पानी डाल सकते हैं। फ्लेम को धीमा कर लीजिए। दूध इसमें एब्जॉर्ब हो गया। अब जो बचा हुआ आधा कप दूध है वो भी डाल दीजिए और इसको मिला दीजिए। आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आप मिर्च अपने हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, और एक छोटी चम्मच चीनी। इसका स्वाद खट्टा मीठा होता है, इसमें चीनी भी डालते हैं। और इन्हें अच्छी तरह से मिला दीजिए। अब तीन चौथाई छोटी चम्मच नमक या स्वाद अनुसार एक बार फिर मिला दीजिए। इसमें एक छोटी चम्मच घी और डाल दीजिए। घी से टेस्ट बढ़ जाता है। वैसे घी आप अपनी पसंद से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब धीमी गैस पर इसे ढककर पाँच मिनट कुक होने दीजिए। कुक होते हुए अभी दो मिनट ही हुए हैं। गैस धीमी है, लेकिन फिर भी इसे चलाना ज़रूरी है। इसे कुक होते हुए अब पूरे पाँच मिनट हो गए और इसे खोलते ही इतनी अच्छी महक आ रही है कि दिल खुश हो गया। ये बन चुका है। बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है इसका, एकदम खिला खिला है। अब इसमें डालते हैं एक टेबलस्पून नींबू का रस और थोड़ा सा हरा धनिया। अब इन्हें मिला देते हैं। ये तैयार हो गया। फ्लेम बंद। अब इसे सर्व करते हैं। इसके ऊपर डालिए थोड़ा सा जीरा मन मसाला। ये इंदौर का फेमस मसाला है। आप इसकी जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और ये ताज़ा grated नारियल, इसकी जगह आप सूखा नारियल भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया और bhutte ka kees तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है और इसे बनाने में तो कुछ है ही नहीं, लेकिन जब आप बेसन भूने या भुट्टे का पल्प भूने तो उन्हें लो मीडियम फ्लेम पर भूने और लगातार चलाते हुए भूने। इतना bhutte ka kees परिवार के तीन चार सदस्यों के लिए पर्याप्त है। इस समय बाजार में भुट्टे बहुत आ रहे हैं, तो आप फटाफट भुट्टे ले आइए, bhutte ka kees बनाइए, खाइए और बताइए कैसा लगा। और ये भी बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी नई रेसिपीज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।